अलो रिवान, वेलकम टो मैं चानल 555 टारोट, I hope आप सो भी अच्छे एंड पॉजिटीवली सोच रहे हैं, तो जिन्होंने चानलों को सब्सक्राइब किया, उनका दिल से देने वाद, थैंक यू सो मच, तो रिडिंग है, मेसेज़िस के लिए, उनके दिल के मेसेज़िस क्य है, वो जानने के कोशिश, रिडिंग जनरल है, क्लेक्टिव है, प्रीज इस बात का ध्यान रहे, क्योंकि कुछ मेसेज़िसे आपके लिए हो, और कुछ बिल्कुल नहीं हो, तो रिडिंग हो रही है, बस एक मैनिफेस्टेशन डिर्रेक्ली हो सके, इसके लिए हो सकते है, और कुछ मेसेज़िसे आपके लिए कुछ जानना ज़रूरी हो, इस रिडिंग के तुरू हो सकता है, तो स्टार्ट करते हैं रिडिंग, विद पॉसिट नोट, अगर सिचुएशन नो कांटक्ट है, ब्लॉक हो, या फिर उनकी दिल के बात ना समझ में आते हैं, क्योंकि बोल नहीं रहे है, तो उनके दिल के मेसेज़िस क्या है, वो जनने कुशिश करते हैं, तो है पेशन्स, अट्राक्शन, यूर वर्दी अफ लव, प्रपोजिंग, वन सायला, सो ट्विन फ्लेम रेकंगेशन, काफ़ी खुपसवरत एनरजी, यह कुछ लोग के लिए जो ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है, वरी फ्यू होता है, तो उनके लिए खास, यह मैसेज यह है, कि उनको एहसास है, कि एहसास हो रहा है कही हैं कोई न ङकई से, छोट्वस लेवल से, कि आप उनके ट्विन फ्लेम हो, ये एक एसास हो रहा है कि कि मुश्किल से होता है ये एसास कि energy जैसे आपकी shift होती है वैसे वह एसास हो नहीं लगता है बड़ धिरे धिरे से उनको खुद को जानने में accept करने में बहुत लगता है बहुत मुश्किल होती है तो normal एक message है उनकी तरफ से कि कही न कहीं उनको भी ऐसास है कि आप उनके दिल के दूसरे हिसे हो कहीं न कहीं आपको लोग का connection काफी गहरा है कुछ अलग ही है और कितना भी separation सही कितने भी मन मटा सही कितने भी misunderstanding सही कितने भी द्धोके सही बड़ा ऐसा लग रहा है कि कुछ तो है जो आपके बीच में जरूरी है और वो एक जरूरी है वो प्यार है वो खास कितना भी सही कुछ भी problem सही तो ऐसा लग रहा है कि यह अपना patience रखे हुए है और खास करके किसी धोके के बाद धोके के बाद ऐसा लग रहा है कि उनको एशास हो रहा है कि actually उन्हेंने गल्ती क्या है आपके लिए बहुत ज़ा attraction भी है और खास करके आपकी एहमियत आपके प्यार के हमियत बहुत ज़दा भी समझ में आ रहे हैं ऐसा लगा कि बहुत जल्द उनकी तरफ से आपके लिए कुछ अप्रोच होगा कॉल है, मैसेजेस है, कुछ तो है और कुछ लोगों के लिए खास करके प्रोपोजिंग के एनरजी है जिसे अपना प्यार वो कंफेस करेंगे कि हाँ, क्योंकि मुझे सा लगा ना कि जैसे वो खुद नहीं समझ पा रहे थे कि वो आपसे कितना प्यार करते है और अभी असा लगा कि किसी भी तरीके से आपसे अप्रोच करने के बारे में वो सोच रहे हैं उनको अगर जिसे इमाजनीर वर्ल्ड हो और सब कुछ जैसे ठीक कने का या सब कुछ जैसे पिछला भूल जने का मुका मिले तो यह लिटरली ऐसा लगे है कि अभी नहीं से स्रुबात करना ज़रूर चेंगे I appreciate the lessons you taught me So, आपने हो या आपने कुछ कहां हो जिस तरह से उनको, जिसे उनको फील करवाय हैं तो वो ऐसा लग रहा है कि उनको जैसे यह रिडिंग काफी जाद स्पेसिफिक है और खास करके उनको अपने गल्ती का हैसास हुआ आपकी बाते उनको छुबी तो सही, वो बात उनकी दिल में रह तो गई बट उनको वो पता चल रहा है कि हाँ यह जिन्देगी का सच है और यह उनको ने कभी सोचा नहीं था, समझा नहीं था अभी आपकी अलावा कुछ लाइफ में कुछ मैटन नहीं करा है, बहुत इंपॉर्टन हो गई आप आई वस थिंकिंग अव यू लास नाइट तो कल रात आके बारे में बहुत सोच रहे थे, बहुत सोचा है इंफाट मुझे हर रात की एनरजी नजर आ रही है I talk to you a lot in my hand, so कितना भी बीजी रहे, किसके साथ भी रहे, क्या भी situation हो, लेकिन ऐसा लगता है कि उनके back of the mind में, या फिर असे न दिल दिवाग में आप तो हो, कही न कहीं आपके thoughts, आपकी यादे चलती रहते हैं और अपसे बात भी काते है, I really haven't been happy without you, आपके बगर वो बिल्कुल खुश नहीं है, ऐसा लग रहा है आपको status stories, dp's में, तो definitely या फेक हो सकता है, अभी सब के लिए नहीं हो, बट कुछ रोग के लिए खास messages है, आपके बिना वो खुश नहीं है don't be so insecure, so मुझे सब ये, इस में एकदम strong messages है, कि what are the reason, उनकी तरफ से movement नहोना, या third party की वज़े से, अगर आप insecure हो रहे हो, तो please don't be insecure, ये आपकी ही है, ये ऐसा उनको कहना है my heart belongs to you, इनका दिल सिप आपका है, आपके लिए रड़कता है, situation चहे जो भी हो I want to make a love to you, बहुत ज़दा एक lovey-dovey energy है, जहां पर आप से बहुत सरा प्यार करना चाहते है I didn't mean to hurt you, ये जो भी हो आपके life में, आप लोग के बीच रहे हैं, जो हो रहा है, हो चुका है ये हो रहा है तो उनका कहना है कि आपको तकलीब देने का, उनका कोई भी मकसद नहीं था, कोई भी intention ऐसा नहीं था to hurt you Please don't move on, कहीं न कहीं कुछ रीजन से उनको जैसा फील हो रहा है कि आपने मौन कर चुके हो, आपने मौन करने का decision लिया है, ये ऐसा फील हो रहा है तो उनको ऐसा लग रहा है कि एक telepathic message देना चाहेंगे कि Please don't move on, अभी कुछ वक्त चाहिए, थोड़ा सा I've been dreaming of you, आपी के सपने देखा जा रहा है, आपी के बारे में सोचा जा रहा है, तो कुछ लोग के बहुत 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 सबस्क्राइब मैसेजिस है, Give some time, Please don't move on, Okay, so आपी के बारे में ख्याल है, तो ये थी रीडिंग, I hope आपको कुछ गाइदन्स में नी हो, लाइ